नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल अबन भाड़ी मिश्टिक पर फिर से सौगत है आज हम आपको हिमाचल के 10 पोश्ट होवर जगाओं के बारे में बताने वाले हैं पर हमारी आज की इस वीडियो में हम आपको पांच जगाओं के बारे में बताएंगे और अगली पांच जगाओं के बारे में हम आपको इसके सेगंड पार्ट में बताएंगे नमबर दस टनल नमबर 33 काल का शिमला ट्रेंड रोड ये कहानी मैंने आपको पहले भी बताई है कहते हैं कि कैप्टन बडोग नाम के इंग्रेज को इस टनल की बनानी की जिम्मेदारी दी गई थी पर वे इस काम में बुरी तरह से असफल रहे इस कारण अंग्रेज सरकार ने उन पर जुर्माना लगाया इस बात से अपानित होकर उनोंने खुदखुशी कर ली थी जिसके बाद इस सुरंग से अजीबों गरीब आवाजे सुनाई देती हैं और यहां किसी की आत्मा को चलते फिरते देखा गया है नंबर नो जीजस एंड मेरी कोनवेंट स्कूल जोटा शिमला कहा जाता है की यहां एक सरकटे घोड़ सवार की आत्मा घोमती रहती है जो की यहां की लड़कियों को गुलाब का फोल देती है और जो उसके साथ चला जाता है उसकी मृत्य हो जाती है कहा जाता है कि वो उसे मार देता है और ये भी कहा जाता है कि जो यहां खेल का मेदान है वहां पर पहले यहां पर बच्चों को दफनाया जाता था नमबर आठ चाल विले हवेली इस कहानी के बारे में भी मैंने आपको पहले पताया हुआ है कहा जाता है कि यहां पर एक अंग्रेज की आत्मा भठकती है सन 1913 में यहां विक्टर और उसका परिवार रहने आया जिसके बाद उन्हें यहां की आत्माओं का अभास हुआ उनके स आज ये घर बिलकुल सुनसान पड़ा हुआ है नमबर साथ भूत बंगला सलोगरा कहा जाता है कि यह इमारत सन 1920 में पंजाब के फिरोजपुर के सरदार चड़ा सिंग ने बनाई थी पर इस इमारत के पूरा होने के पहले ही उनकी मृत्ति हो गई उसके बाद यहां बहु उसके का कारोबार शुरू किया एक उस समय बाद ugh उसकी भी मौत हो गई फिर कुछ समय बाद वहां इसके बेटे की भी मिट्यु हो गई उसके बाद एक सुपने नढवा नदावा करा की यह इमारत एक ढम गायब हो जाती है और फिर प्रकट हो जाती है उसके बाद से वह जो दिशी भी लापता हैं, आज तक कोई पता नहीं लगा पाया कि वो जो दिशी कहां गए। मैंने इस कहानी के बारे में आपको पहले भी बताया है, ये जगा शिमला हाइवे और छोटा शिमला के बीच में स्थित है। कहा जाता है कि यहां एक औरत की आत्मा सफेज साड़ी पहन कर लोगों से लिफ्ट मांगती है और जो लोग उसे लिफ्ट नहीं देते हैं उनके साथ कुछ दुरगटना हो जाती है। इस घटना के बारे में विस्तार से जानने के लिए मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ जाकर इस कहानी को विस्तार से जान सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इन जगाओं में आपको सबसे जादा होंटिड जगा कौन सी लगी हमें कमेंट बोक्स में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो का अगला पार्ट दिखने के लिए हमारे चैनल अर्वन पहाडी मिश्टिक को सस्क्राइब करें धन्यवार।